नमस्कार साथियो दिल्ली फ्रेस मार्किट में आप सभी का स्वागत है दस तारीक दिन सुकरबार केसे पुर्मंडी दोस्तो दुखान नमर 57 इनका जो है श्पेसल अधरक लसन मिर्ची और निम्बू का काम है आज जो है इंदोर वाला आज दोवारा से डाउन देखने को मिला इंदोर वाला मिर्ची कल 50 रुपे का रेट था आज दुबारा रेट गिर गया है 20 रुपे पे आ गया है 30 रुपे डाउन चल रहा है आज मिर्ची का रेट दोस्तो अचारी मिर्ची इसमें भी 5 रुपे डाउन देखने को मिल रहे है कल 20 का रेट था आज है 15 का रेट दोस्तो अधरक ठोका रेट है आज का पुराने वाला अधरक का 40 से लेकर के 45 रुपे पूरा कट्टा लेना पड़ेगा कम शेकम दोस्तो निम्बू आज का रेट तेज देखने को मिल रहे है आज है सार से लेकर के 70 रुपे का रेट है बाकि क्वालिटी के इसाब से रेट है कल से आज 10 से लेकर के 15 रुपे उचा देखने को मिला निम्बू में दोस्तो लस्तन ये दाने वाला लस्तन आज का रेट है सार से लेकर के 40 रुपे का साइज के एकोडिंग रेट रहता है कम से कम आपको एक कट्टा लेना पड़ेगा जो भी चीज का रेट बताए में अद्रक का हो या मिर्ची लस्तन निम्बू ये सभी थोक का रेट बताए में दोस्तो दुकान नमर 39 आज जो है सर के पास सिमला परवल ककोरा कुंदरू और अर्भी मिल जाएगा अर्भी का रेट है आज का 10 रुपे किलो दुलावा अर्भी मोटे साइज का कम से कम एक कट्टा या आदा कट्टा लेना पड़ेगा वजन निकलेगा एक कट्टे में 50-55 किलो दोस्तो कुंदरू पन्नी वाला आज का रेट है 10 रुपे और ये कट्टे वाला इसका रेट है 12 रुपे कम से कम आदा कट्टा लेना पड़ेगा आपको, इसमें वजन रहेगा 25 किलो के आसपास दोस्तो करेला, आज का रेट है 15 रुपय का कम से कम एक परणी लेना पड़ेगा, वजन निकलेगा 20-22 किलो दोस्तो परवल सूपर क्वाल्टी में है 30 से लेकर के 32 का रेट है सूपर क्वाल्टी का कम से कम आदा कट्टा लेना पड़ेगा इसमें भी और सिमला सिमला आज भी का है 35 से लेकर के 45 रुपे तक वजन रहेगा पेटी में 22 किलो बाकी शिमला में जैसा क्वाल्टी वैसा दाम है दोस्तो ककोडा आज का रेट है 30 रूपय का भरती निकलेगा के रेट में 20-22 किलो दोस्तो दुकान नमर 34-33 ये एक ही आरट है बाकी आज का रेट चल ला है गोबी का राजिस्थान वाला 300 से लेकर के 400 रूपय कटा भरती निकलेगा 20 किलो के आसपास पत्ते समयत काट करके 12 किलो के आसपास अजी सरा आज जो है आपके दुकान पर क्या-क्या है होगा है सबजियों में सबजियों में गोभी है अदरख है करेला है कुंदरू है अद्रक कुन से हैं नया है राजास्तान का ये 20-22 रुपय गलो अमन्दा हो गया वाला नहीं राजास्तान साइट दोस्तों करेला गुज्रात वाला करेला आज का रेट है 14 रुपय कम से कम एक पनी लेना पड़ेगा बरती निकलेगा इसमें 20 से लेकर पचीस किलो तक दोस्तो अर्बी मिट्टी वाला इसका रेट है आज का 10-12 रुपए बंफर साइज में और गोली वाला जो छोटे साइज में आता है उसका रेट है 5-6 रुपए दोस्तो बरता बैगन दोस्तो बरता बैगन मैं कल से आज का रेट डाउन देखने को मिल रहा है इसलिए बैंगन का रेट डाउन है 16 रुपे किलो है, कल विका है 20 से ले के 25 रुपे किलो तक दोस्तों ये शित्ताफल कद्दू, इसमें भी डेट डाउन देखनों को मिले है, आज कल विका था 12 रुपे किलो, आज है 8 रुपे किलो अजी सरा आज जो है, मूली क्या रेट विका है अभी, अभी विका था 13 रुपे, 14 रुपे, 16 रुपे, 16 रुपे, 17 रुपे और ये पेठा क्या रेट रुपे किलो, सुबे भी 10 रुपे, आप भी 10 है दोस्तों पत्ता गोबी, आज का रेट है, आर्सो से लेकर के सारे आर्सो रुपे का, वजन निकलेगा इसमें 50 किलो, 55 किलो, बरती में किसी किसी कट्टे में 60 किलो भी निकल जाते है दोस्तो सिम्ले वारा पत्ता गोबी आज का रेट है 700 रुपए गा भरते निकलेगा 40-45 किलो दोस्तो हैवरीड खीरा मुरादाबाद का एक नमबर खीरा भिख रहा है आज 14 रुपए किलो और दो नमबर जो मोटा साइज का आता है वो 5 रुपए 6 रुपए किलो है दोस्तो लाहोल सिपिकति वारा गोबी सूपर कॉल्टी में भिखा है 35-37 रुपए राट को भिका है 35 रुपए अभी भिक रहा है 32 रुपए वो हलके में 20-25 रुपए का रेट है दोस्तो चुचु बैगन आज का रेट है सूपर क्वाल्टी का 13 रुपए बरती निकलेगा 20 से 25 किलो तक दोस्तो चैना खीरा चैना खीरा का आज का रेट है सूपर क्वाल्टी में 20 रुपए और हलके का कोई रेट नहीं है 10 भी मिल जाए 15 भी मिल जाए दोस्तों दुकान नमर 20 इनका भी जो है इस्पेसल हरी सब्जी का काम है आज है इनके पास गाजर बिंडी और अर्बी और केला है और करेला भी आया था बाकी आपको जो रेट बताऊंगा गाजर और केला और ये टिंडा का बताऊंगा ऐसानध गाजर पेलिए पची एक रкив ऑल और ये दो नम्मर विक्री पंदर विकलो ये दो नमबर है सर ये पंदर वर ये व किलो बिंडर बुका ये थोड़ा विकरा बाइस रुपा है ये खैल केला बिकरा क्यमें केला बढ़िए क然后 कले में तेजे केला बढ़िया ओंगा क्व दोस्तों भिंडी जो बारिक वाली बिंडी आते हैं छोटी वाली 18 से लेकर के 20 रुपे का रेट है और ये पन्नी वाले जो बिंडी देख रहे हैं मीडियम साइच का इसका रेट है 14-15 रुपे और इससे जो हलके में आता है उसका रेट है 8-10 रुपे किलो दोस्तों सर के पाँ जो है चैना वाला सिंहेल मीड शें और इससे निकीड एट है नद्जी साइबार इससफौद बिंड है टो पोई ने करो आहल को या जा एकिलें किल नियोक और टो इससथी रुपी एक जिश्टी रुपी सथेर्टिक अरे रुके क्वा CH, नहीं होता है मार्केट में जिस रेट ग्राग ले ले तर यह बीन कुछ जो है यह कुछ दिन पहले चालिस रुपए 50 रुपए कि लो दा यह पर सो तीस रुपए किलो था इतना उचा होने का कारण तर मार्केट में माल शोट है तो रेट महेंगा हो गया हैा दोस्तो कई सब्जियों मैं काफी करेंट देखनों को मिलना है रेट डबल हो रहा vacuum समझ लो जैसे थिम्ला मिर्च हो गया अपना बींट सो हो गया कई सब्जी है जिसमें जो है रेट एकदम से आचानक से डबल हो गया पहले से पीछे से जो है सब्जी बहुत कम आ रहा है आवक कम है मंटी के अंदर सब्जियों का जिसके कारण रेट काफी उच्चा देख रहो मिल ला है कई सब्जियों में दोस्तो दुखान नमबर सोला आज सर के पास मिर्ची और अद्रक है निम्बु अभी आया निये सर के पास नमसकार दोस्तो अज जो है मिक्रेट विक्राएं सर आज मिर्ची बिख्राएं इंदोर पच्छीश का बजा रहे है पुलड़ाना वाला बिक्राइं न्या आये 2-5 पाझेंए न्यांग! आप पर्सूमाइगा त्याजित भी कंट्ट्टा किंट रहे डिवल सेवन दोस्तों किसी को भी अगर थोंक में लेना हो जैसे यह कुझेत कर्थ यहां पे-क्टा कम से-क मिलेंगा मिर्ची लो यहां फिर आप अद्राइग लो अधर यह तो कम से कम आधा कट्टा भी मिल जाएगा दोस्तो लोबिया सूपर कृ स्वाल्टे में बिक रहा है 20 रूपे किलो और तोड़ी तोड़ी का रेज्ट है आज का 10 रूपे किलो कम से कम पन्दे में निकलेगा आपका 20 से लेकर के 22 किलो वजन तोड़ी के पन्डी में अंजी सार नमस्कार आजी तर्विया आज जो है देशी किला बारिक वाला क्या रिट प्रेश इसर आज की बजाट दस रुपे किलो चला जी दस रुपे कीलो आजी और ये मोटे साइज वाला सर दोस्तो ये मीडियम साइज वाला गीय है आज का रेट है 200 रुपे 300 मेडियम साइज में और बारिक वाला जो गीया आता है उसका रेट है 400 रुपे वजन निकलेगा एक पर ने में 30 से 35 किलो कम शेकम दोस्तो पेठा कद्दू इसका रेट है आज का 10 रुपए ये ना पक्के में आता ना कच्छे में मीडियम है ये दोस्तो दुकान नमर 53 इनके पास जो है आपको बुटाई बुटा मिल जायेगा आज का रेट है 60 लिकर के 70 रुपए धरी ये शंबल वाला अपना बुटा है आज के दिन जो होता है आज भगबान बुटा खाता है क्योंकि आज इसको चलाए जाता है इसलिए के बहुत तेज है दोस्तो दुकान नमर 69 इनके पास भी आपको थोक और रिटेल दोनों में मिल जायेगा दनिया थोक में कम से कमें एक गठरी लेना पड़ेगा आपको दोस्तो आज जो है थोक रेट निच्चे से निच्चे 30 रुपे और उच्चे तक है 80 रुपे सुपर क्वाल्टी 80, 60 रुपे, 80 रुपे विख रहा है और निच्चे में लो क्वाल्टी विख रहा है 30 रुपे, 40 रुपे दोस्तो दुकान नमर 69 ये जो है लाइन धनिया का ही है पूरा इसमे जो है कई धनिया बेचने वाले बैठते हैं लेकिन दुकान नमर एक ही गिंती होता है, बेचने वाले अलग-अलग हैं, इनका धनिया आज का रेट है 90 से लेकर के 80 रूपेगा, ठोक का, जो पोर्ट का रेट है, सूपर क्वाल्टी में 90 से लेकर के 80 रूपेगा है, वो हलके वाला है 30 रूपे, 40 रूपे, पूना नाशिक अंजी, आपका मुवाल नमर क्या रहेगा? 95, 94, 94, 04 ये दनिया इतना महँगा का कारण क्या है? बारिस के वजएसे, जो की माल नहीं आड़ा, खेद में पानी लगा हुआ है बारिस के वजएसे, महाँ पर कटाई नहीं हो पा रहा है, कहते हैं पानी लगा हुआ है, जो की कम माल आ रहे है, महंगे भी कर रहे है दोस्तों, देशसी टमाटर सरके पास आ जाए हुआ है, बाकेन के पास है, हैवरेट भी आता है, ये कन्नर वाला देशी है अजी सर नमस्कार नमस्कार भाई ससा बोली है अज जो है, आपके पास देशसी टमाटरा है जी, ये औरंगा बाद करणर एरिया है जी, गर्छ ईढ़ाया है अच्छा जी, ओर इसके इलावा है फॉरेट भी आया था? हाइब्रेट हाया था पर अजिस देशी वाला जो है उडंग बाद एक चार्सों सत्तर वेट तक डिए पन्सों तक विकरारै उड़ा आज़ा बढार अ क्या विकरां ईक है सूपर कॉल्टी नहीं है बारिष के कारण जो है माल खराब हो गए सूपर क्या साथ जी और यहाँ सूपर क्याल्टी होता तो हें नी तो होता क्या नबर पॉटा तो यहां बार नंजी चालके माल फेड करामी है मार्केट में कम आने से उठाओ अपने आप बढ़ जाता है क्योंकि जहां पे 30 गाड़ी आती थी 25 गाड़ी आती थी वहां 12 गाड़ी पंदरा गाड़ी आई है इसलिए जो है इस टमाटर का भाव जो है डियोड़ा हो गया है लगबग अगर यही माल 30 गाड़ी होता तो यह 300 400 हाइश्ट होता जैसे पहले जादा गाड़ी आता यह एक अप्ते पहले यह वहां पर बारी सोने के कारण जो है लोड़िंग नहीं हो पाया है वहां से बारी ज्यादा थी खेतों में तोड़ाई नहीं हो पाती है तो इस वोजा से जो माल कम मार्केट में पहुंचा इस अचला हुआ है बाकी जब माल आज आएगा तो फिर रेट उसी अफ्थान पर जाएगा जहां पर पहले जो चल रहा था हो ऐसे यहां जी तरहा जो टोटल गाड़ी किना है सार मंडी में पंदरा गाड़ी ज्यादा ज्यादा थी है ना बई देशी का ज्यादा है याइबरे छे गाड़ी थी और देशी छे साथ गाड़ी देशी थी बस